प्रकृति शक्ति फड़ा पेंतुन सेवा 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 ज्वार क्या तो ना आओ ने तीसरो राष्ट्रीय अधिवेशन वल्ले वल्ले सेवामान क्या तो ना पहांदी पारी कुपार लिंगो दाऊ रायतार जंगो आया दाई कली कंकाली सबूटे पेन शक्ति नु भी सेवा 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 ज्वार क्या तो ना आओ ने उंदी पोया रण भूमिका मुन मुकरदम नालू पाड़ी भी सेवा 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 ज्वार क्या तो ना आओ ने तीसरो राष्ट्रीय अधिवेशन ऑनलाइन GSU India परिवार तुन भी वल्ले वल्ले सेवामान क्या तो ना। नना अपला विचार मावा कोया पुणे उंडे संस्कृति ते उंडे संगीत कला परो अपला विचार इरसिरे मातोना। नेंड मावा कोयतुडियन समुदाय ते नृत्य कलाता उंडे संगीत कलाता लगोत वल्ले वल्ले महत्व मंदा। नेंड बाड़ी का मावा कोयतुडियन समुदाय ते जो मावा रेला पाटा आयता मावा नृत्य कला मंदा लगित महत्व हैंदा। नेंड मावा जो में नी, जो नेंग है मिजान है मावांग गोंगोंग है मावांग गढ़ है किलांग है हे संगीत ता माध्यम ताल आउने नृत्य ता माध्यम ताल माकुन पता आसी रहे माता। मैं पाना पारसी में भी बोलना चाहूँगी और हिंदी में भी बोलना चाहूँगी क्योंकि पाना पारसी सभी को समझ में नहीं आता। आज हमारे संस्कृति के अंतर्गत आने वाली जो संगीत कला है और नृत्य कला है अति महत्व है। इसलिए महत्व है क्योंकि हमारे जो गढ़ है बावन गढ़ या हमारे किले हैं ये हमें संगीत के माध्यम से पता चलता है और नृत्य के माध्यम से पता चलता है क्योंकि हम लोग तो बावन गढ़ घूम नहीं सकते। और रही बात दूसरी, जैसे हमारे पाउम पड्डुम जो होते हैं ये बहुत ही आनंदमय होते हैं और इनको नृत्य के माध्यम से हिलोर हिलोर के बताया जाता है कि हमारा कल्चर है, हमारी खोई हुई जो आ, मतलब कल्चर है इसको नृत्य के माध्यम से ऊर्जावान किया जाता है, संगीत के माध्यम से इसको ऊर्जावान बनाया जाता है। हमारी जो संस्कृति के अंतर्गत जो खोया हुआ विरासत है ये नृत्य और संगीत के माध्यम से झलकता है। ये हमारी एक धरोहर है क्योंकि जैसे कुछ कार्यक्रम होता है सभी लोग जैसे गांव में हो या कस्बों में हो या शहर में हो सभी लोग हर दिन व्यस्त रहते हैं, लेकिन ऐसा त्यौहार आते हैं जैसे होली का त्यौहार हो, दीपावली का त्यौहार हो या जैसे पोला जो त्यौहार होता है या अन्य भी जो भी त्यौहार हैं, इन त्योहारों में हमारे नृत्य को और संगीत नृत्य और संगीत के माध्यम से मतलब बताया जाता है और बहुत अच्छे से इसको किया जाता है। नेंड बाड़ी का मावा जो पाऊँ पड्डुम है अमुक भूले रहे मासी भूले मासी रहे मातोड़ो ते मावा संगीत उंडे नृत्य ता माध्यम ते अमुक तेन जीवित इरसी रहे मातोड़ो। आऊ ने जो मावा सगा विडारे नेंड मावा नृत्य कला तुन भूले मासी रहे माता, मावा संगीत तुन भूले मासी रहे माता, लेकिन जो मावड़ पुरखा है एड़ू मावा संगीत तुन उंडे नृत्य कला तुन बची की तोड़, तो हम लोगों को भी इस नृत्य कला को और संगीत कला को बचा के रखना पड़ेगा, क्योंकि नृत्य कला के माध्यम से हम लोग आज पूरी अपनी कोया पुनेम को भी जान पा रहे हैं और हमारी संस्कृति को भी जान पा रहे हैं। क्योंकि जैसे अलग अलग होते हैं, नृत्य के माध्यम से और संगीत के माध्यम से पूरा गांव या शहर एक पाउम पड्डुम के दिन एकत्रित होता है और बहुत अच्छे से उसको मनाया जाता है। रेला पाटा का महत्व बहुत अधिक है, क्योंकि जब कोई गोंगो करते हैं या मिज़ान करते हैं, हमारे गोंगो के समय भी नृत्य के माध्यम से और संगीत के माध्यम से ही सुमरा जाता है, क्योंकि नृत्य करके उनको मन मोहक मतलब बनाया जाता है। जैसे हमारे पुरखा में बोला जाता है चुडूर पेन, फड़ा पेन, सल्ला पेन, गांगरा पेन, इनको नृत्य नृत्य के माध्यम से और संगीत के माध्यम से बहुत अच्छे से सुंदर लयबद्ध के साथ किया जाता है। वैसे ही हमारे यहाँ बोला जाए तो जो हमारा जो कल्चर है, जो हम लोग नृत्य के माध्यम से उस कल्चर को जीवित रख रहे हैं, क्योंकि जब कोई पाउम या पड्डुम होता है तो नृत्य के माध्यम से उसको बताया जाता है कि ये हमारा कल्चर है, ये हमारी विरासत है, या हमारे गढ़ है, किला है। क्योंकि हम लोग हमारे गढ़ किले तो नहीं घूम सकते, लेकिन नृत्य के माध्यम से और संगीत के माध्यम से हम अपने गढ़ को और किलों को जान सकते हैं। इसी प्रकार मैं अपने सगा पाड़ियों को एक नृत्य और गायन के माध्यम से एक बात बोलना चाहूँगी। केंजारो कोया डोंगुड़ मिजान एना पर्रो पुलियाना निशान, ये एक गायन के माध्यम से बोला जाता है। और मैं सभी युवा साथियों को आग्रह करना चाहूँगी कि वे कोया पुनेम और संस्कृति को बचाने के लिए आए और अपनी बात को रखें। मैं इन्हीं शब्दों के साथ सेवा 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 जोहार करती हूँ।